Unacademy के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। आप सभी जुड़ें और मैं Dr Ajay Kumar Pandey Unacademy के इस यूट्यूब चैनल पर आपका अभिनंदन करता हूं। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग प्रतिदिन कभी बीच में एक आध छुट्टी हो जाए उसके बाद आ, हम लोग जो है MCQ करते हैं। इस पर कभी करंट होता है, कभी मिक्स MCQ होता है और कभी जो है बिग क्विज होता है। तो आप सभी साढ़े सात बजे हमारे इस चैनल से, यूट्यूब के चैनल से आप ज्ञान जग ज्ञान जग ग्रहण कर सकते हैं। और आप सभी जो लोग अभी लाइव हैं, आप सभी का स्वागत है। आप सभी आप सभी जो है वो जुड़िए और बिल्कुल तो आप सभी जुड़िए। जितने लोग लाइव हैं मैं उनका स्वागत करता हूं। आ, सोनल कुमारी, सोनल कुमारी, शबनम, शबनम मंसूरी, शुभम रंजन, सुजाता राय, दिविशा सिंह, दिविशा सिंह, आप सभी का अभिनंदन है। आप सभी जुड़े और मैं आप सभी का अभिनंदन करता हूं। तो इस तरह इस तरह आप सभी जुड़े। Sonal good evening, good evening Sonal, खुश रहिए। दिविशा सिंह खुश रहिए। सुजाता राय खुश रहिए बाबू, खुश रहिए, खुश रहिए। शुभम रंजन जी खुश रहिए, खुश रहिए Shubham ji. Shabnam good evening, Shabnam good evening. Shubham Ranjan ji खुश रहिए बाबू सब लोग। तो अभी हम लोग MCQ करेंगे, मिक्स MCQ. आकांक्षा, आकांक्षा बर्नवाल खुश रहिए आकांक्षा, आकांक्षा खुश रहिए, आकांक्षा बर्नवाल खुश रहिए बाबू। निशा सिंह गुड इवनिंग निशा, आप सभी खूब खुश रहिए। Abhishek Kumar ji good evening Abhishek ji, good evening Abhishek ji, आप सबों का स्वागत है, आप सबों का स्वागत है अभिषेक जी। आप सब जुड़िए और हम शुरू करने जा रहे हैं। आप लोगों की परीक्षाएं बिल्कुल अब नजदीक आती जा रही हैं दिन प्रतिदिन। ये परीक्षा चाहे बिहार एसआई की हो या ये परीक्षा bpsc की हो या सीडीपी की हो, सीडीपीओ की हो, ये सभी परीक्षाएं, ये सभी परीक्षाएं। मनीषा राज खुश रहिए बाबू, सोनल कुमारी, आ, सोनल थोड़ा सा फंसे हुए थे एक दो दिन, शुक्रवार को तो ऐसे भी रेस्ट रहता है, शनिवार को क्लास नहीं हुआ। शुक्रवार को तो ऐसे भी छुट्टी रहता है, शनिवार को बस क्लास नहीं हुआ एक दिन, और तो लगातार चल रहा है। शनिवार को एक क्लास नहीं हुआ। एकदम नौ तीस वाली क्लास होगी, बिल्कुल होगी, बिल्कुल, जिसमें हम लोग बिहार कर रहे हैं वो क्लास होगी ही होगी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बाबू शुभम जी, एग्जाम निकट है आप लोग का और मैं आप लोग के साथ तैयार हूं। बहुत क्लास कभी-कभी हो जाता है तो एक आध बार रिलैक्स करने के लिए या कोई गेस्ट आ गया या कोई कुछ, तो इसके लिए एक आध क्लास नहीं होती है, लेकिन आप लोग सब मेरे साथ रहें। सबका एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। ये मैराथन, ये मैराथन MCQ है। Thank you, thank you Manisha, thanks, thank you Manisha. वहां पांच बजे मैं कोशिश करता हूं कि जरूर पांच बजे का क्लास जो है, पांच पीएम का क्लास वहां बहुत महत्वपूर्ण है, चूंकि आप सबों ने इस क्लास को, Unacademy के इस क्लास को बहुत सम्मान दिया है, अतः आप लोगों के इस सम्मान का, और आप लोगों ने यूट्यूब पर भी बहुत सम्मान दिया मुझे, और आप लोगों के सभी सम्मान का मैं जो है आभारी हूं। तो आप सभी अब कहें, इजाजत दें तो हम लोग चलें। Thank you, thank you Manisha Raj, thank you Babu, thank you. तो आप सभी अगर तैयार हो तो हम चलें, शुरू किया जाए। बिल्कुल बाबू बिल्कुल। अगला पहला प्रश्न, किसने कहा था संसदीय, संसदीय है, संसदीय लोकतंत्र का अर्थ है एक व्यक्ति और एक मत। ये वीवीआई क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। किसने कहा था संसदीय लोकतंत्र का अर्थ है एक व्यक्ति और एक मत? गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग। किसने कहा था संसदीय लोकतंत्र का अर्थ है एक व्यक्ति और एक पद? Good, good evening Praduman ji, good evening Babu. Kumari Sudha, good evening. नहीं, ये कहा था डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने जो है वो बताया था कि संसदीय लोकतंत्र का अर्थ एक व्यक्ति और एक पद होता है। निम्नलिखित में से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती?
कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्र, good evening Kundan ji, eagle gaming ji, good evening बाबू। किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा? बिल्कुल लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा, एकदम सही है। अगला प्रश्न, संसद के चुनाव में मत देने का अधिकार कौन सा अधिकार है? संसद के चुनाव में मत देने का अधिकार कौन सा अधिकार है? आपके सामने प्रश्न संख्या तीन, प्रश्न संख्या तीन, संसद के चुनाव में मत देने का अधिकार ये जो है कानूनी अधिकार है बाबू। ये आप, आप अगर न्यायालय में, आप अगर न्यायालय में अगर आवेदन देंगे तो आवेदन जब न्यायालय में देंगे तो दो तरह का अधिकार होता है, एक मौलिक अधिकार, ए, जब न्यायालय में आप आवेदन देंगे, आवेदन तो दो तरह का जो है वो अधिकार के लिए आवेदन देना होता है। एक आवेदन देता होता है मौलिक अधिकार के लिए कि हमारा मौलिक अधिकार का हनन होता है, और दूसरा कानूनी अधिकार के लिए। ये थोड़े कहा जाता है कि संवैधानिक अधिकार का हनन हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह ये आपका कानूनी अधिकार है। अगला प्रश्न, भारत के महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के वेतन एवं भत्ते का उल्लेख संविधान की किस अनुसूची में है? भारत के महत्वपूर्ण अधिकारियों के वेतन एवं भत्ते का उल्लेख संविधान की किस अनुसूची में है? चार, प्रश्न संख्या चार, किस अनुसूची में है? एकदम सही है, इसमें, इसमें जो है दूसरी अनुसूची में, प्रथम अनुसूची में संघ और राज्य क्षेत्र है, संघ और राज्य क्षेत्र। द्वितीय अनुसूची में वेतन भत्ते हैं, वेतन भत्ते। तृतीय अनुसूची में शपथ और प्रतिज्ञान है, शपथ प्रतिज्ञान है। चतुर्थ अनुसूची में जो है राज्यसभा में, राज्यसभा में सीटों का आवंटन है, राज्यसभा में सीटों का आवंटन है चतुर्थ अनुसूची में। तो ये जो है क्लियर है, बी सही है। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? हाँ, पांच का बिल्कुल बी है, राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों एवं अध्यक्ष, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों, अध्यक्ष एवं सदस्यों, सदस्यों दोनों की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। बिल्कुल।
विदर्भ, और ये कौन सा अनुच्छेद है? ये अनुच्छेद है 315, ये अनुच्छेद है 315 जिसके तहत ये जो है इनकी नियुक्ति की जाती है। विदर्भ का प्रादेशिक नाम है, विदर्भ का प्रादेशिक नाम है भारत में, विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है, एक प्रादेशिक नाम है भारत में, और यह किस राज्य में है और यह कहां है, कहां है विदर्भ? विदर्भ कहां है? इसके भी अलग राज्य की मांग हो रही है, विदर्भ के अलग राज्य की मांग हो रही है, खास करके तेलंगाना के बाद। तेलंगाना के बाद जबरदस्त इसका आंदोलन हुआ और बातचीत जो है इसमें धीरे धीरे सुगबुगाहट हो रही है विदर्भ के, और ये महाराष्ट्र में है, और ये मांग की जा रही है कि महाराष्ट्र के नागपुर को इसकी राजधानी बनाया जाएगा। ये पूर्वी महाराष्ट्र में है और महाराष्ट्र के नागपुर को मांग की जा रही है कि विदर्भ एक अलग राज्य बनाइए और नागपुर को उसकी राजधानी बनाइए। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है वह है कौन? तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है वह कौन है? मानसरोवर झील के पास किस नदी का स्रोत है? लाजवाब, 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 गजब गजब गजब। आप लोग स्टूडेंट हैं जी, गर्दा है गर्दा, अरे गर्दा गर्दा है गर्दा। यहां ब्रह्मपुत्र का भी स्रोत है, सतलज का भी स्रोत है, सिंधु का भी कहिए तो स्रोत है, तीनों लगभग नदियां वहीं से निकलती हैं। क्या बात है, लाजवाब। भारत के चावल के कटोरे क्षेत्र का नाम कौन है? भारत के चावल के कटोरा के क्षेत्र के नाम से कौन विख्यात है? चावल का कटोरा नाम से कौन विख्यात है? चावल का कटोरा, चावल के कटोरा के नाम से कृष्णा गोदावरी डेल्टा, कृष्णा गोदावरी डेल्टा भारत के चावल के कटोरा के नाम से विख्यात है। ज्वालामुखी से सबसे अधिक कौन सी गैस निकलती है? ज्वालामुखी से सबसे अधिक कौन सी गैस निकलती है? पीएससी एस्पिरेंट्स जी स्वागत है आपका, स्वागत है बाबू पीएससी एस्पिरेंट जी। भगवान करें आप पीएससी कंप्लीट करें, प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज, आप केवल एस्पिरेंट न रहें। तो ज्वालामुखी से सबसे अधिक कौन सी गैस निकलती है?
अक्षत, अक्षत, बहुत बढ़िया। आकांक्ष, अक्षत बर्नवाल, आकांक्ष, आकांक्षा बर्नवाल और अक्षत, आकांक्षा, खुश रहिए बाबू, खुश रहिए कुंदन जी। ये जो है सबसे अधिक गैस जो निकलती है जलवाष्प, ये भी भी आई है, कई बार पूछा है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कई बार पूछा है कि सबसे अधिक, अरे सबसे अधिक कौन सी गैस रहेगी? ज्वालामुखी, ज्वालामुखी क्रिया कैसे होती है? जब अंदर जल वाष्प जो है जमा होते जाता है और जल जो रिस रिस करके जाता है वो गर्मी से वाष्प में बदल जाता है, अंदर एक प्रेशर कुकर तैयार हो जाता है, अंदर एक प्रेशर कुकर तैयार हो जाता है अंदर, और जहां कमजोर करी वहां ब्लास्ट मारता है, ब्लास्ट करके उड़ा देता है, वहां ब्लास्ट कर देता है, ब्लास्ट कर देता है वहां पर। तो अब जहां पर ब्लास्ट होगा सबसे ज्यादा कौन सी गैस निकलेगी? तो सबसे ज्यादा जल वाष्प निकलेगी। मलक्का जल संयोजक में आने जाने की सुविधाएं हैं किससे? मलक्का जल संधि में किसको आने जाने की सुविधाएं हैं? मलक्का जल संधि से कहां से कहां रास्ता जाता है? हां, सेफ्टी वाल्व, बिल्कुल। मलक्का जल संधि से कहां से कहां रास्ता जाता है जी? लाजवाब स्टूडेंट, गर्दा क्वेश्चन, गर्दा जवाब, गर्दा यूट्यूब का ये मंच, गर्दा यूट्यूब का मंच और गर्दा क्लास Unacademy और गर्दा क्लास Unacademy और गर्दा स्टूडेंट, धुआंधार धुआंधार। किस प्रजाति के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? दुनिया में किस प्रजाति के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? दुनिया में किस प्रजाति के सदस्यों की संख्या सर्वाधिक है? प्रश्न संख्या ग्यारह, प्रश्न संख्या ग्यारह, दुनिया में, दुनिया में सबसे अधिक प्रजाति काकेसायड है, काकेसायड है सबसे अधिक, सबसे अधिक, सबसे अधिक ये काकेसायड प्रजाति है। ये पूरा यूरोप, पूरा यूरोप, पूरा उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, ठीक है, एशिया का मध्य एशिया, मध्य एशिया, मध्य एशिया है ना, और एशिया पूर्वी, ये सारे लोग जो हैं काकेसाइड हैं। तो दुनिया में सबसे अधिक काकेसाइड प्रजाति के। साम्यवाद के अनुसार समाज का मुख्य दुश्मन कौन है? साम्यवाद के अनुसार समाज का मुख्य दुश्मन कौन है?
साम्यवाद के अनुसार समाज का मुख्य दुश्मन कौन है? प्रश्न संख्या बारह। एकदम एकदम राजपूत जी, गजब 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 गजब, एकदम बढ़िया। उस साम्यवाद क्या कहता है? निजी संपत्ति, सारा प्रॉब्लम श्रमिकों का, सारा प्रॉब्लम श्रमिकों का, गरीबों का, गरीबों का, सार्वहारा का, गरीबों और श्रमिकों को सार्वहारा कहा जाता है साम्यवाद में। सार्वहारा का सारा प्रॉब्लम, सारे समस्या की जड़ क्या है? सारे समस्या की जड़ क्या है? निजी संपत्ति। अगर आज कोई मस्ती में है तो अपने संपत्ति के कारण मस्ती में है, और अगर कोई गरीबी रेखा में जी रहा है तो अपने मस्ती, अपने, अपने संपत्ति उसके पास नहीं है इसलिए जी रहा है, तो निजी संपत्ति। कृषि उत्पादों का श्रेणीकरण और मानकीकरण, मानकीकरण होता है। कृषि उत्पादों का श्रेणीकरण और मानकीकरण किसके माध्यम से होता है? किसके माध्यम से होता है? श्रेणीकरण और मानकीकरण किसके माध्यम से होता है? किसके माध्यम से होता है? कृषि उत्पादों का श्रम श्रेणीकरण और मानकीकरण विपणन और निरीक्षण निदेशालय के अनुसार होता है। विपणन और निरीक्षण निदेशालय के अनुसार होता है। योजना आयोग की जगह नीति आयोग बनाया गया है। नीति का पूरा विस्तार क्या है? नीति आयोग बनाया गया है, नीति का पूरा विस्तार क्या है? प्रश्न संख्या 14, प्रश्न संख्या 14, नीति का पूरा विस्तार क्या है? चौदह गर्दा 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 सभी लोगों का शानदार है। हां, सभी लोगों का शानदार है बिल्कुल। और जनवरी, जनवरी 2015 को, 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई। नीति आयोग की स्थापना हुई जनवरी 2015 में और योजना आयोग समाप्त कर दिया गया। Very good, very good. National Institute for Transforming India, National Institute for Transforming India, गर्दा, गर्दा वाला जी, गर्दा वाला क्वेश्चन और गर्दा वाला स्टूडेंट, आप लोग गर्दा हैं, तनी मानी नहीं है, धुआंधार जलप्रपात हैं जी। निम्नलिखित में कौन सा गांधीवादी अर्थव्यवस्था का मूल शब्द नहीं है? गांधीवादी अर्थव्यवस्था का मूल शब्द कौन नहीं है? बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। गांधीवादी अर्थव्यवस्था का मूल शब्द कौन सा नहीं है?
बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, डी होगा। गांधी जी विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था चाहते थे, विकेंद्रीकृत चाहते थे, विकेंद्रीकृत हो, विकेंद्रीकृत चाहते थे, केंद्रीकृत नहीं चाहते थे। कि गांधी जी चाहते थे कि अर्थव्यवस्था विकेंद्रीकृत हो, कुछ लोगों के हाथों में न जमा हो, बल्कि उस पर सबका अधिकार हो। अश्वघोष किसका समकालीन था? अश्वघोष किसका समकालीन था? बहुत बड़े रचनाकार जिन्होंने बुद्ध चरित की रचना की, बुद्ध चरित की रचना की, जिन्होंने अश्वघोष बुद्ध चरित की जिन्होंने रचना की और जिन्हें भारत का मिल्टन कांट गेटे, भारत का मिल्टन कांट गेटे जो है ये कहा जाता है। इस अश्वघोष ये कनिष्क के दरबार में रहते थे। क्या बात है बउआ, गजब है आप लोग, गजब गजब गजब। शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज्य किया? शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज्य किया? शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर शासन किया? शुंग वंश के बाद कण्व वंश ने शासन किया और वासुदेव कण्व ने, वासुदेव कण्व ने शुंग वंश का अंत कर, शुंग वंश का अंत कर जो है वो कण्व वंश की स्थापना की, कण्व वंश की स्थापना की, कण्व वंश की स्थापना की वासुदेव कण्व ने। ये जो है लगभग 75 ईसा पूर्व में, 75 बीसी में वासुदेव कण्व, कण्व वंश 75 बीसी से लगभग 40 बीसी तक रहा। 75 ईसा पूर्व से लेकर 40 ईसा पूर्व तक लगभग कण्व वंश का रहा। सीमुक निम्न वंशों में से किसका संस्थापक था? सीमुक, सीमुक किस वंश का संस्थापक था जी? सीमुक किस वंश का संस्थापक था? एकदम बढ़िया, ये सातवाहन वंश का संस्थापक था और इसने सातवाहन वंश की स्थापना की थी और इसकी राजधानी प्रतिष्ठान थी, प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान थी इसकी राजधानी और प्रतिष्ठान इसकी राजधानी थी गोदावरी नदी के किनारे, गोदावरी नदी के किनारे। और इसका सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? इसका सबसे शक्तिशाली शासक गौतमी पुत्र सातकर्णी था। गौतमी पुत्र सातकर्णी इसका सबसे शक्ति। ये ऐसा राजवंश था जो अपनी माता के नाम से जाना जाता था, माता के नाम से जाने जाने वाला एकमात्र राजवंश।
क्या बात है आकांक्षा बर्नवाल, गजब बाबू गजब, आकांक्षा लाजवाब लाजवाब। हाँ, गौतमी पुत्र सातकर्णी, और यही एक वंश था जिसके शासक अपनी माता के नाम से जाने जाते थे। मुगल काल में सेना का सुप्रीम कमांडर निम्न में कौन था? मुगल काल में सेना का सुप्रीम कमांडर निम्न में कौन था? प्रश्न संख्या 19 आपके सामने है। मुगल काल में सेना का सुप्रीम कमांडर निम्न में कौन था? वाह वीर, एक भी आंसर अभी तक नहीं आया, एक भी आंसर नहीं आया वीर। क्या वीरों, गर्दा कबार दीजिए, एक भी आंसर अभी तक नहीं आया वीर। क्या बात है, अभी तक एक भी सही आंसर नहीं आया है। अभी तक प्रश्न संख्या 19 का एक भी आंसर नहीं आया है। प्रश्न संख्या 19 का एक भी आंसर नहीं आया है। अब आया सही, राजा था राजा। सुप्रीम कमांडर अभी कौन है? भारत का सुप्रीम कमांडर कौन है? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति भारत का भारतीय सेना का सुप्रीम कमांडर है। उस समय राजा, मुगल शासक जो है, मुगल शासक सुप्रीम कमांडर हुए हो, हुआ करते थे। और ये जो मीर बख्शी होता था, ये सेना मंत्री होता था, सेना मंत्री। और इसका काम था सेना का वेतन आदि निर्धारित करना, वेतन दिलवाना, वेतन दिलवाना। ये वेतन वाला अधिकारी था, वेतन अधिकारी था मीर बख्शी। अगला, मुगल कालीन भारत में राज्य की आय का प्रमुख स्रोत क्या था? मुगल कालीन भारत में राज्य की आय का प्रमुख स्रोत क्या था? बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। पता है अब आ, हम लोग आगे से जब करेंगे क्लास, आगे से अब क्लास हम लोग करेंगे तो अब आप लोग जो है वो एक कॉपी रखिएगा और कॉपी में आंसर दीजिएगा और मिलाइएगा, ठीक है। इस पर भी दीजिएगा और कॉपी में भी लिखिएगा कि ये मेरा सवाल सही हुआ, ये मेरा सवाल सही हुआ, ऐसे कीजिएगा, तब आपको पता चल जाएगा, आपको पता चल जाएगा आपने कितना सही मारा, ठीक है। एक सही अगर इसमें हुआ यूट्यूब में तो कॉपी में वन लिख लीजिएगा, ठीक है। हाँ, बहुत बढ़िया रविंद्र जी, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर बाबू। और अब कॉपी में गिनते जाइएगा, उसके बाद ये साढ़े सात बजे होती है बाबू, पांच मिनट इधर या उधर। विश्वजीत जी, विश्वजीत राय जी, ये साढ़े सात बजे होती है, कभी पांच मिनट इधर या उधर, लेकिन कोशिश हम करेंगे कि साढ़े सात में दिसंबर में कंटिन्यू करें, दिसंबर में साढ़े सात में कंटिन्यू करें।
निम्नलिखित में से किस युग्म को इंग्लैंड में अंग्रेज अधिकारियों की हत्या के आरोप में फांसी की सजा दी गई? किसको इंग्लैंड में अंग्रेज अधिकारियों को हत्या के जुर्म में इंग्लैंड में फांसी दी गई? किसको इंग्लैंड में फांसी दी गई? इक्कीस, प्रश्न संख्या इक्कीस। हाँ, बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है। इंग्लैंड में फांसी दी गई, ये मदन लाल ढींगरा और उधम सिंह को। कामागाटा मारू क्या था? कामागाटा मारू क्या था भाई? कामागाटा मारू क्या था? ये कनाडा की यात्रा पर निकला एक जलपोत था 1914 में कनाडा, इसमें भारतीय थे बहुत ज्यादा। ये एक जापानी जन जलपोत किराए पर लिया गया था, इसमें भारतीय थे। कनाडा ने अपने जमीन पर नहीं उतरने दिया। इसी बीच जो है वो फर्स्ट वर्ल्ड वार, प्रथम विश्व युद्ध शुरू हो गया और इसमें कई लोग मारे गए और लोगों को पकड़ लिया गया अंग्रेजों द्वारा। तो ये बहुत बड़ी घटना माना जाता है स्वतंत्रता के दौरान, एक बहुत बड़ी साजिश अंग्रेज मानते थे। लेकिन भारतीय नेताओं का कहना था कि अंग्रेज अमानवीय व्यवहार किए भारतीयों के साथ, कनाडा वालों ने भी अमानवीय व्यवहार किया और इधर जो है कनाडा की सरकार ने क्षमा मांगा है इंडिया से कि हमसे गलती हो गई। वह कौन थे जिन्होंने इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की थी? वह कौन थे जिन्होंने इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की थी? इंडिपेंडेंस लीग नहीं, मेरे यहां से बफ नहीं हो रहा है, मेरे यहां से बफ नहीं हो रहा है कैंडी जी, कैंडी जी मैं तो एकदम optical fibre highly high speed, high speed data network मैं लगाया हूं, हाई स्पीड डाटा नेटवर्क मेरे पास है, एकदम बढ़िया, एकदम शानदार, एकदम शानदार। बंग भंग विरोधी आंदोलन का प्रारंभ किस तिथि से हुआ था? बंग भंग विरोधी आंदोलन का प्रारंभ किस तिथि से हुआ था? बंग भंग आंदोलन का आरंभ किस समय से हुआ था? बंग भंग आंदोलन जो आंदोलन शुरू हुआ सात अगस्त उन्नीस सौ पांच से, सात अगस्त, क्योंकि घोषणा जुलाई में ही हो गई थी, तो सात अगस्त उन्नीस सौ पांच से आंदोलन शुरू हुआ। जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय कांग्रेस, प्रश्न संख्या 25, प्रश्न 25, एकदम सही, जेबी कृपलानी, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय, यह वीवीआई है, पूछता है, ये पूछता है ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था?
अठारह के विद्रोह के समय ब्रिटिश सर रोज क्लास लीजिए, एग्जाम नजदीक। हाँ को, एकदम कोशिश करेंगे एक आध दिन। पता है शुक्रवार को छुट्टी रहता है, शनिवार को केवल जो है वो बहुत जरूरी काम आ गया था, गेस्ट आ गए थे, बहुत गेस्ट आ गए थे, इसलिए शनिवार को नहीं लिया बाबू। शनिवार को गेस्ट इतने आ गए थे इसलिए नहीं लिया, कोई बात नहीं। ब्रिटिश भारतीय राज्य, ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार कब हुआ था? ब्रिटिश भारतीय राज्य क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार कब हुआ था? किसने कई क्षेत्रों को ब्रिटेन में मिलाया था? हाँ, इसीलिए संडे को तो जरूर लिया राजीव कुमार जी, इसीलिए मैं संडे को, हाँ बिल्कुल बिल्कुल एकदम सही। डलहौजी के काल में अंतिम विस्तार हुआ, पंजाब को मिलाया गया, पंजाब को फाइनली मिलाया गया, बर्मा को मिलाया गया, वर-, बर्मा को मिलाया गया, लोअर बर्मा को, और इस प्रकार अंतिम फाइनल। और डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो है, ए, ए, गोद निषेध प्रथा के कारण, गोद निषेध प्रथा के कारण कई राज्यों को भारत में मिला लिया गया, अवध को मिलाया गया, कुशासन के आरोप में अवध को मिला लिया गया, झांसी वगैरह सब जो है वो मिला लिया गया। इस प्रकार जो है सबसे अंतिम, अंतिम बार वर्ष 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य किसने समझौता कराया? वर्ष 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य किसने समझौता कराया? क्या बात है, ब्यूटी ऑफ नेचर जी, खूब खुश रहिए बाबू, खूब खुश रहिए। हाँ, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, बिल्कुल बिल्कुल बाबू। ये देखिए दोनों ने कराया था, तो ई हो जाएगा, तिलक ने भी कराया था, एनी बेसेंट ने भी कराया था, आंसर ई हो जाएगा, ई, दोनों ने मिलकर कराया था। भारतीय रिजर्व बैंक ने एटीएम शुल्कों की समीक्षा के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया है? भारतीय रिजर्व बैंक ने एटीएम शुल्कों की समीक्षा के लिए किसकी समिति में, किस, किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया है? 29 का ए होगा बाबू, वीजी कन्नन की अध्यक्षता में, वीजी कन्नन की अध्यक्षता में। केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक सभी को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध करवाने का लक्ष्य रखा है? केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक सभी को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध करवाने का लक्ष्य रखा है? एकदम सही 2024, एकदम सही, एकदम सही 2024, बिल्कुल बिल्कुल। गर्दा वाला गर्दा। पुष्प में नर लैंगिक अंग कौन है? पुष्प में नर लैंगिक अंग कौन है? हालांकि कुछ प्रिंटिंग, प्रिंटिंग, अ, अ, जो है वो गड़बड़ है, लेकिन आंसर आप निकाल लीजिए, आंसर सही है। पुष्प में नर, लैंगिक अंग कौन है? ये बी न होगा, पुमंग न। पु से पुरुष, पु से पुरुष, आ पु से पुमंग, आ ज से जायांग, जायांग, और ज से जनानी। जनानी अंग जो है जायांग है और पुरुष अंग पुमंग है, ठीक है, पुरुष अंग पुमंग है। निम्नलिखित में से क्या सल्फर ऑक्साइड प्रदूषण का सर्वोत्तम सूचक है? क्या सल्फर SO2 होगा? सल्फर ऑक्साइड प्रदूषण का सर्वोच्च सूचक कौन है? सल्फर ऑक्साइड प्रदूषण का सर्वोच्च सूचक कौन है? बिल्कुल सही होगा लाइकेन, लाइकेन एकदम सही है, लाइकेन सही है। निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है? कौन सा एक जड़ नहीं है? हाँ, लाइकेन पार्क उत्तराखंड में बनाया गया, बिल्कुल बाबू बिल्कुल। कौन सा एक जड़ नहीं है? एकदम सही है, आलू तना है, आलू तना है और सब। निम्नलिखित का मिलान कीजिए, मिलान कीजिए, निम्नलिखित का मिलान कीजिए, क्या सही है? निम्नलिखित का मिलान कीजिए। ये कैसे मिलान होगा जी? ये हम लोग कर दें वन टू थ्री, तब मिलान हो जाएगा क्या? अगर ऐसे कर दें तो मिलान हो जाएगा। वन का प्रकंद, बे ये गलत है क्वेश्चन, क्वेश्चन गलत है। बल्ब होगा प्याज, बल्ब होगा प्याज और आलू होगा कंद, आलू होगा कंद, ये गलती है। और प्रकंद जो है, प्रकंद ये हल्दी अदरक, हल्दी अदरक, और ये प्याज लहसुन, प्याज लहसुन बल्ब है, सही है। सी ए बी नहीं, केला कहां होगा? केला नहीं होगा, केला जड़ थोड़े है। राल, राल का निष्कर्षण किससे होता है? राल होता है एक, राल एक जलता है पूरा तेजी से, इसका निष्कर्षण किससे होता है? राल का, राल का निष्कर्षण किससे होता है?
ये छोड़िए, ये भी क्वेश्चन ठीक नहीं, आगे लाते हैं। बादल किस कारण वायुमंडल में तैरते हैं? अगला प्रश्न है, बादल किस कारण वायुमंडल में तैरते हैं? हां, बादल किस कारण वायुमंडल में, इसीलिए ना उस क्वेश्चन को हटा दिया मैंने। बादल किस कारण वायुमंडल में तैरते हैं? बिल्कुल सही है, बादलों का घनत्व निम्न होता है इसलिए वायुमंडल में तैरते हैं। बादल निम्न घनत्व के कारण वायुमंडल में तैरते हैं। बहुत बढ़िया। महात्मा गांधी का जन्म दो अक्टूबर को हुआ था। भारत के एक अन्य महापुरुष का जन्म भी इसी तिथि को हुआ था। वह महापुरुष कौन है, कौन थे? वह महापुरुष कौन थे बताइए तो? वह महापुरुष कौन थे जिनका जन्म दो अक्टूबर को हुआ? गुड इवनिंग बाबू, प्रीति पांडे गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग। एकदम सही, लाल बहादुर शास्त्री पूर्व प्रधानमंत्री, माननीय प्रधानमंत्री। हाँ हाँ, लाल बहादुर शास्त्री जी का भी। प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने स्वदेशी तकनीक से निर्मित बहुउद्देशीय हल्के लड़ाकू विमान एलसीए का नाम क्या रखा? लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट एलसीए का नाम क्या रखा? प्रश्न संख्या अड़तीस, प्रश्न संख्या अड़तीस, एलसीए का नाम क्या रखा? खूब खुश रहिए बाबू मनोहर जी, मनोहर जी खूब खुश रहिए मनोहर जी। क्या नाम रखा? अरे तेजस, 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 बहुत बढ़िया नाम है तेजस, इतना सुंदर नाम है ये तेजस, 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 बहुत सुंदर नाम है तेजस। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये वाजपेयी जी का नाम दिया हुआ है, तेजस नाम वाजपेयी जी का दिया हुआ है। एक पौंड बराबर कितना होता है? एक पौंड, एक पौंड बराबर कितना होता है? एक पौंड बराबर कितना होता है बाबू? एक पौंड बराबर बताइए। प्रश्न संख्या उनचालीस, एक पौंड इक्वल टू कितना होता है? वन पौंड इक्वल टू, जय हो जय हो, ना ना ना, कोई का सही नहीं हुआ। मनोहर जी गल, गलत गलत, ई होगा ई। चार सौ तिरपन ग्राम होता है, चार सौ तिरपन ग्राम। आप लोग जो केक खरीदते हैं बर्थडे पर केक, तो वो पौंड में होता है, पौंड में। आ, आपसे पूछता है कै पौंड का रहेगा, तो आप समझ जाइए कि एक पौंड लिए तो आधा किलो के लगभग, लगभग आधा किलो, लगभग आधा किलो लगभग जो होता है ये होता है। फुट पौंड एफपीएस पद्धति में, एफपीएस पद्धति में यही जो है वो द्रव्यमान का मात्रक है, द्रव्यमान का एफपीएस पद्धति में द्रव्यमान का मात्रक। क्या बात। प्रथम तेल पर, परिष्करण संयंत्र यानी शोधन, तेल शोधन संयंत्र कहां स्थापित किया गया था? प्रथम तेल शोधक संयंत्र कहां स्थापित किया गया था? कहां प्रथम तेल शोधक संयंत्र कहां स्थापित किया गया था? और आप लोग को मैं एक सूचना दे दूं कि अब हम लोग दिसंबर से, एक दिसंबर से हम लोग जो करेंगे, एक दिसंबर से अब हम लोग जो है वो बड़े स्क्रीन पर करेंगे। आप लोगों के लिए अब एक दिसंबर से मैं बड़े स्क्रीन पर, बड़े स्क्रीन पर क्विज कराऊंगा, बड़े स्क्रीन पर, बड़ा स्क्रीन पर क्विज कराऊंगा, पूरा स्टूडियो के साथ, पूरा स्टूडियो के साथ। एक दिसंबर से, एक दिसंबर से बड़े स्क्रीन पर कराऊंगा पूरा स्टूडियो के साथ, ठीक है। तो आप लोग अब जो है, क्या बात है, यही सात तीस बजे, सात तीस टाइम है और बड़े स्क्रीन पर होगा, बड़े स्क्रीन पर होगा गर्दा वाला क्विज, गर्दा वाला, गर्दा वाला, गर्दा उड़ा के होगा, गर्दा उड़ा के आप लोगों के परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए अब गर्दा वाला क्विज होगा और मैराथन होगा, मैराथन होगा, गर्दा वाला, गर्दा वाला मैराथन होगा। अच्छा, इसमें आप लोग बताइएगा कि दरोगा के छात्र, एसआई के छात्र, एसआई के अधिक है कि bpsc के? एसआई वाला लाया जाए, bpsc लाया जाए, एसआई की bpsc दिसंबर से क्या लाया जाए? दिसंबर से bpsc की एसआई। भारत में प्रथम भूमिगत परमाणु विस्फोट कहां किया गया था? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तो एक दिसंबर से गर्दा वाला होगा, गर्दा वाला bpsc सही, सही bpsc चलेगा। चलिए, बक्सर की लड़ाई किस वर्ष हुई थी? बक्सर की लड़ाई किस वर्ष हुई थी? और इसमें एक तरफ जो था, एक तरफ मीर कासिम था, मीर कासिम था, सुजाउद्दौला था, सुजाउद्दौला था, ये जो है दो नंबर, ये तीन नंबर, और शाह एक नंबर, एक नंबर में शाह आलम द्वितीय था, एक नंबर में शाह आलम द्वितीय था, शाह आलम द्वितीय। ये तीनों मिलके एक तरफ, और एक तरफ अंग्रेज थे, और एक तरफ अंग्रेज थे। अच्छा, ओनली bpsc, एक तरफ अंग्रेज थे एकदम सत्रह सौ चौसठ, एक तरफ अंग्रेज थे। और अंग्रेजों का आप लोग बताइएगा सेनापति कौन था? अंग्रेजों का सेनापति कौन था ये आप बताइए, आप बताइए अंग्रेजों का सेनापति कौन था बक्सर के युद्ध में? हर्षवर्धन का शासनकाल लगभग कितने वर्षों तक रहा था? हर्षवर्धन का शासनकाल लगभग कितने वर्षों तक रहा था आप बताइए। वाह क्या बात है, आकांक्षा लाजवाब, मनोहर जी क्या बात है, आकांक्षा लाजवाब लाजवाब। हेक्टर मुनरो, हेक्टर मुनरो, एकदम एकदम एकदम। तो हर्षवर्धन के शासनकाल में हर्षवर्धन ने लगभग, हर्षवर्धन का शासनकाल था छह सौ, छह सौ छह से छह सौ सैंतालीस तक था। हर्षवर्धन का शासनकाल छह सौ छह ईस्वी से छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक था और लगभग चालीस साल उसने शासन किया था। अगला, विशाखापत्तनम किस लिए प्रसिद्ध है? विशाखापत्तनम किस लिए प्रसिद्ध है? विशाखापत्तनम किस लिए प्रसिद्ध है? बिल्कुल जहाज निर्माण के लिए, बिल्कुल बिल्कुल जहाज निर्माण के लिए। अगला, ब्रेस्ट स्ट्रोक पद किससे संबंधित है? ब्रेस्ट स्ट्रोक, ये दो शब्द खूब आता है, ब्रेस्ट स्ट्रोक और बटरफ्लाई, और बटरफ्लाई ये दो इससे आता है खूब। ब्रेस्ट स्ट्रोक शब्द किससे संबंधित है? जय हो जय हो जय हो। अरे ये मुक्केबाज, ये तैराकी से संबंधित है ना, ब्रेस्ट स्ट्रोक और बटरफ्लाई दोनों तैराकी से ना है। जय हो, गर्दा गर्दा गर्दा। आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की विशेषता नहीं है, आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की विशेषता नहीं है।
पिछड़े देश की विशेषता नहीं है। अरे इसमें डी होगा ना, यहां प्राथमिक क्षेत्र में उच्च श्रम होता है ना, सबसे अधिक लोग किसमें लगते हैं? कृषि में। सबसे अधिक लोग कृषि में लगते हैं, पशुपालन में लगते हैं, पशुपालन में लगते हैं, खनन में लगते हैं, प्राथमिक क्षेत्र में ही ना सबसे, मछली मारने में लगते हैं। ये प्राथमिक क्षेत्र में सबसे अधिक लोगों की, प्राथमिक क्षेत्र में सबसे अधिक रोजगार होता है। आदि ग्रंथ को किसने संग्रहित किया था? आदि ग्रंथ का संकलन किसने किया था? संकलन, आदि ग्रंथ का संकलन किसने किया? प्रश्न संख्या 47, आदि ग्रंथ का संकलन किसने किया था? और मैं ए, ए, शायद एक दो दिन छुट्टी लूंगा और उसके बाद 1 दिसंबर से लगातार चलेगा बड़े स्क्रीन पर, 1 दिसंबर से बड़े स्क्रीन पर लगातार चलेगा। ए, जरा सेटअप मैं करवा लूं, ठीक है। और 1 दिसंबर से आप लोग को एक नए अंदाज में यूट्यूब पर मैं मिलूंगा। 1 दिसंबर से एक नए अंदाज में मिलूंगा, 1 दिसंबर से, ठीक है। तो आप सभी तैयार रहें, शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और मैं नए अंदाज में मिलूंगा। विख्यात तट मंदिर कहां स्थित है? विख्यात तट मंदिर कहां स्थित है? विख्यात तट मंदिर एकदम 1 दिसंबर से मैं, 1 दिसंबर से मैं लगातार हूं, 1 दिसंबर से मैं लगातार हूं, 1 दिसंबर से थोड़ा सेट करवा लूं और 1 दिसंबर से मैं एकदम आप लोग के साथ कंटिन्यू रहूंगा। विख्यात तट मंदिर मामल्लपुरम या महाबलीपुरम में है ना, इसी को शोर का मंदिर भी कहा जाता है, इसी को शोर का मंदिर भी कहा जाता है, शोर का मंदिर, शोर का मंदिर। और इसका निर्माण किसने करवाया था? इसका निर्माण करवाया था नरसिंह वर्मन द्वितीय ने, नरसिंह वर्मन द्वितीय ने, नरसिंह वर्मन, नरसिंह वर्मन सेकंड ने करवाया था शोर का मंदिर या तट मंदिर का निर्माण। तत्काल ऊर्जा प्राप्ति के लिए एक एथलीट को क्या लेना चाहिए? तत्काल ऊर्जा प्राप्ति के लिए एक, एक एथलीट को क्या लेना चाहिए? और प्लीज मैं 1 दिसंबर से आ रहा हूं, 1 दिसंबर से मैं एकदम रेगुलर रहूंगा आप लोग के लिए। 1 दिसंबर से, 1 दिसंबर से एकदम रेगुलर रहूंगा। कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए, बिल्कुल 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 सही है, बिल्कुल सही है। निम्नलिखित तो क्या सेट करवाया जाए ना आप लोग को, गर्दा वाला, गर्दा वाला सेट करवाया जाए तो 1 दिसंबर से मैं आ रहा हूं गर्दा मचाने। निम्नलिखित में से पॉलीमर है क्या? निम्नलिखित में से कौन सा पॉलीमर है?
कौन सा एक पॉलीमर है? तो पॉलीमर है विनाइल क्लोराइड, ये एक पॉलीमर है, ये एक पॉलीमर है विनाइल क्लोराइड। और मैं आपसे निवेदन करता हूं वो पांच बजे चलता रहेगा, पांच बजे, कल पांच बजे भी नहीं होगा, कल पांच बजे भी नहीं होगा, कल पांच बजे भी नहीं होगा। एक दिसंबर से मैं रेगुलर रहूंगा, एक दिसंबर से सात तीस बजे मैं रेगुलर सात तीस पीएम में रहूंगा आपके साथ अपने इसी यूट्यूब चैनल पर। तो आप जो है हमारे साथ जुड़े जुड़े हुए हैं और आपके जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये crack BPSC with India's largest learning platform है और ये आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें, डाउनलोड करें Unacademy को गूगल प्ले स्टोर से। यहां पर संडे को, प्रति संडे को फुल लेंथ स्कॉलरशिप टेस्ट होता है और कोई ना कोई शिक्षक उसका बहुत अच्छा से डिस्कशन करते हैं दो बजे। तो इस बार लवकुश पांडे सर ने डिस्कशन किया और आप जो है अगले सर उनके डिस्कशन का लाभ उठाएं। आप पंद्रह टॉप स्कॉलरशिप में जुड़ें जिनको कि पचास परसेंट तक मिलता है। ये देखिए टारगेट bpsc और बिहार एसआई प्रीलिम्स के लिए ये जो है free topic based mock test है और इसका शेड्यूल आपको दिया गया है। तो ये शेड्यूल अब लगभग लास्ट चल रहा है नवंबर का, आप इसका लाभ उठाएं। यहां sixty seventh prelims BPSC prelims का भी है, इसका भी शेड्यूल लास्ट चल रहा है, आप इस इसमें भी भाग लीजिए। बुनियाद एनसीईआरटी बेस्ड टेस्ट सीरीज है, इसका भी जो है शेड्यूल दिया हुआ है, आप उसमें लाभ उठा सकते हैं। और आप Unacademy के प्लस कोर्स से जुड़ेंगे तो कंफर्टेबल माहौल में तैयारी कर सकते हैं। यहां अनलिमिटेड एक्सेस होता है, यहां टॉप Educator आपको गाइड करते हैं, इंडिया के टॉप Educator आपको गाइड करते हैं। यहां ये पूरा जो है वो कवरेज आपको सिलेबस का कराया जाता है, तैयारी कराया जाता है, डाउट क्लियरिंग सेशन आप यहां कर सकते हैं। यहां जो है लाइव टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं, स्टडी मटेरियल पीडीएफ में उपलब्ध होता है, वो बहुत कुछ जो आप लेना चाहते हैं। आप Unacademy से जुड़ेंगे पांच बजे जो है वो यहां पर Current Affairs का टेस्ट होता है, आप उसमें जुड़ेंगे और अगर एक से दस रैंक में आएंगे तो पच्चीस परसेंट आपको स्कॉलरशिप मिलता है। विभिन्न विषय विशेषज्ञ गुरुओं द्वारा भी टेस्ट लिया जाता है समय समय पर। और देखिए गुरु ज्ञान प्रकाश सर भारतीय राज व्यवस्था पर टेस्ट लेते हैं, गुरु अभिमन्यु सर बिहार पर आपके लिए लेकर के आए हैं, गुरु अभय प्रताप सर आपको ज्योग्राफी पर टेस्ट लेकर के आए हैं। आप इसमें भी फर्स्ट सेकंड थर्ड को, फर्स्ट को पचहत्तर परसेंट, सेकंड को पचास परसेंट और थर्ड को ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है स्कॉलरशिप प्राप्त होता है। तो आप इसमें भाग लें। और ये जो है बैच कोर्स अभी आया है हाल में, अभी बैच कोर्स आया है और ये बैच कोर्स में Unacademy के सभी टॉप Educator, 12 टॉप Educator हैं। और यहां देखिए सिक्सटी एट्थ bpsc पीटी और मेंस के लिए 8 महीने का एक कोर्स, और सभी टॉप एजुकेटर्स जो हैं वो लेकर के आए हैं अलग-अलग सब्जेक्ट। तो आप BPSC prelims, BPSC mains, Bihar SI, CDPO सबके लिए एक ही, सबके लिए एक ही Subscription ले सकते हैं। और इस तरह जो है ए, आप Subscription जब लेते हैं तो मेरा कोड यूज कीजिए, और मेरा कोड है Ajay one, Ajay YT live, Ajay YT live. और इस प्रकार जो है आपको 10% छूट मिलेगा AJAYYTLIVE अगर आप कोड यूज करते हैं। आप यूपीपीएससी और यूपीएसएससी तथा bpsc का कंबाइंड कोर्स भी कर सकते हैं, और इस पर भी आप जो है मेरा कोड यूज कर सकते हैं Ajay YT live, Ajay YT live करके, और इस पर भी 10% छूट प्राप्त कर सकते हैं। तो आपको Unacademy से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। गुड नाइट, हार्दिक अभिनंदन आपका। और फिर मिलते हैं हम 1 दिसंबर को इस इन्हीं जो है शानदार प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। मैं Dr Ajay Kumar Pandey Unacademy की तरफ से आपका, आपका आभार व्यक्त करता हूं और मिलता हूं 1 दिसंबर को। बहुत बहुत धन्यवाद बाबू, बहुत बहुत धन्यवाद।